मेरे छोटे से जीवन की लंबी कहानी मैं इंद्रा हूं कहती हूं अपनी जुबानी जो सोचा था मैंने वहां आ गई मैं जो मुश्किल था पाना वो पा गई मैं मैं अपने ही जैसों का मेला चलाऊं गिरी है पड़ी है मैं उनको उठाऊं संभालू समारू और आगे बढ़ाऊं चली जब अकेली बड़ी ही अकेली, बड़ा लंबा रस्ता बड़ा तेड़ा रस्ता, पता था कभी तो खतम होगा रस्ता, कहीं पर न सहमी, कहीं न डरी में, अता कहीं भी न हारी और जीती गई में बड़ा ही सुहाना था दिन जिन्दगी का, जो एहसास लाया था दिल में मेरे, कि तु है कहीं पे, कहीं मेरे भीतर, कहीं मेरे अंदर बड़ी ही मगन में, खुशी में थी गुम में, जमाने से अंजान थी कितनी नादान सवालों की बोचार फिर मैं अकेली, अभी जल्दी जाओ, बेटी अगर है उसे तुम गिराओ, मैं चटान सी बन गई उनके आगे, मैं तलवार सी बन गई उनके आगे नन्ही परी नन्हे पैरों से अपने, मेरे घर में आई, मैं खुश थी बहुत खुश वोही सारे कपड़े सिले अच सिले जो, कभी माने मेरी, मुसौगात मेरी, सिली थी, बुनी थी, सजाई, सवारी, उन्ही को लिया और सवारा फिर उनको मैं चलती गई साथ लेकर के उसको, मा थी मैं उसकी, वो बेटी थी मेरी, मैं इंद्रा थी उसकी, वो इंद्रा थी मेरी नए घर में आई, नए सपने लेकर, सभी दर्द अपने कहीं छोड़ आई, कहीं दूर पीछे, मगर दर्द मेरे चले आई सारे, महीं पर जहां पर पड़े पैर मेरे साथी नहीं साथ रहता था बस वो, जब चाहे जो कुछ भी कहता था मुझको, मगर मैं थी इंद्रा, बड़ी मेहनतों से बनी थी मैं इंद्रा, रोके रुकी और टोके रुकी ना अपने ही घर में बड़ी सहमी रहती, कटुता भरे शब्द, रोके खरे शब्द, सभी कुछ में सहती, प्यार भरे शब्द उसके लिए थे, जो भाई था मेरा, प्यारा बहुत था, दुलारा बहुत था, घर के बड़े सब, सभी अकल वाले, कहते थे मुझको पढ़ना नह ही है, बेटा तो मुखिया है, इसको पढ़ाओ, जो बच जाए इस से, तब इसको खिलाओ, मैं रोई बहुत की मुझे तुम पढ़ाओ, रुकूंगी नहीं मैं तुम्हारे कहे से, डरूंगी नहीं चाहे जितना डराओ, अटल फैसला ये अटल ही रहेगा, तेरा रस्ता ल अजब सी खुशी थी कि मा से मिलोंगी, भागोंगी दोडोंगी आंगन में उनके, पुकारोंगी उनको, नहारोंगी उनको, फिर एकदम अचानक एक शोर सा उठ्था, अरे शोर कैसा, ये शोर है कैसा, मैं घबरा के उठ्थी, थर-थर मैं कापी, समझ भी न पाई, ये शो लड़ने की शमता कहीं खो रही थी, ये आफथ है कैसी, कहां से है आई, किसी ने मुझे मार डाला दुहाई, मा कोख तेरी मेरे काम न आई, जो इंदरासी बेटी बेजन में सुलाई क्या आपके अनुसार कन्या भून हत्या एक तरह का नरसंहार है? पिछले चार दशकों में भारत, पश्चिम एशिया, चीन और अन्य दक्षिन एशियाई देशों के तीन अरब संयोक्त आबादी में से एशिया की 10 करोड से भी अधिक महिलाय लापता है अरबस्णल्स